नमस्कार, मैं अंकित आप सभी का सरप्राइज ऑनलाइन एजुकेशन चैनल पर वेलकम करता हूँ। आज आप लोग के लिए लेकर के आया हूँ अगली टॉपिक जिसका नाम है properties of electric field line. ये लेक्चर नंबर 14 पे हम लोग चल रहे हैं। देखिए, पिछले टॉपिक्स में आपने देखा कि हमने ElectricField के बारे में देखा, ElectricField स्ट्रेंथ के बारे में देखा और इलेक्ट्रिक डाइपोल और डाइपोल मोमेंट आपका ये कंप्लीट हो गया। अगली जो टॉपिक है जिसका नाम क्या है, ElectricField लाइन। वैद्युत बल रेखाओं के गुण क्या होते हैं, इनके बारे में आज हम चर्चा करने वाले हैं। जैसा कि आप लोग को पता है कि चार्जेस आपके कितने होते हैं, या फिर पॉजिटिव होगा या नेगेटिव होगा। तो देखिए, पहला प्रॉपर्टी आपकी यहीं से शुरू होती है कि जो ElectricField लाइंस होती हैं, जो आपकी वैद्युत बल रेखाएँ होती हैं, ये हमेशा धनात्मक चार्ज से निकलती हैं। वैद्युत बल रेखाएँ किस प्रकार की आवेश से निकलेंगे, हमेशा धनात्मक आवेश से निकलती हैं। आपको जैसे चित्र में दिखाई दे रहा है फिगर में कि पॉजिटिव चार्ज से ओरिजिनेट हो रही है आपकी ElectricField लाइंस, यहाँ पे आपकी ElectricField लाइंस। तो मेरी पहली प्रॉपर्टी क्या है, पहली प्रॉपर्टी हम लोगों ने देखा कि ElectricField लाइन जो होती है वो हमेशा पॉजिटिव चार्ज से निकलती है। देखिए दोस्तों, आपको जितने भी पॉइंट्स मैं बोल रहा हूँ इसकी पीडीएफ आपको प्रॉपर वे पे आपके सरप्राइज ऑनलाइन एजुकेशन की जो व्हाट्सएप साइट है वहाँ पे मिल जाएगी, तो आप बिल्कुल निश्चिंत रहिए, यहाँ पे सिर्फ आपको लेक्चर प्रोवाइड किया जाएगा। देखिए, पहला पॉइंट हमने क्या देखा कि पॉजिटिव चार्जेस जो होती है वो पॉजिटिव चार्जों से ही आपकी ElectricField लाइन ओरिजिनेट होती हैं, निकलती हैं। तो पॉइंट नंबर वन हमारा क्या हुआ कि वैद्युत बल रेखाएँ हमेशा, वैद्युत बल रेखाएँ हमेशा धनात्मक आवेश से उत्पत्ति करती हैं। क्लियर। अब चलिए हम लोग आते हैं सेकंड टॉपिक पे। सेकंड प्रॉपर्टी कहती है, अब भाई यहाँ से अगर ElectricField लाइन निकल गई हैं तो कहीं ना कहीं जाके मिलेंगी, तो जहाँ मिलती हैं वो ऋणात्मक आवेश होता है। तो सेकंड पॉइंट अपना क्या है, सेकंड पॉइंट ये कहता है कि जो ElectricField लाइंस हैं, ElectricField लाइंस हैं वो आके कहाँ मिलती हैं, हमेशा नेगेटिव चार्जेस पे। तो हम कह सकते हैं electric field lines always terminated to the negative charges. Okay, हमने ये पॉइंट सेकंड देख लिया। अब देखिए, अगर हम इसी चीज़ को प्रॉपर वे में एक दोनों कंबाइन में अगर हम देखना चाहें तो जैसे मान लीजिए कि आपके पास ये पॉजिटिव चार्ज हो गया और ये नेगेटिव हुआ, तो यहाँ से ElectricField लाइन निकलेगी ना, ऐसे इस टाइप में निकलेगा, ऐसे ऐसे।
ये सब आपकी ElectricField lines निकल रही हैं यहाँ पे। हमेशा पॉजिटिव से निकलेगी और निगेटिव पे जा करके मिल जाएगी। पॉजिटिव से निकलती हैं लाइनें और जा कर के निगेटिव पे मिलेंगी। पॉजिटिव से निकलती हैं तो हम कह सकते हैं कि ElectricField lines always originated from positive charges and always terminated to the negative charges. Okay, एक चीज आप लोगों ने और ध्यान दिया होगा यहाँ पे गिवन फिगर में, आपने देखा कि ElectricField लाइन एक दूसरे को कट नहीं कर रही हैं, एक दूसरे को प्रतिच्छेद नहीं कर रही हैं। तो हमारा जो तीसरा पॉइंट है, जो मैं तीसरे पॉइंट की यहाँ पे बात करने वाला हूँ, तीसरा पॉइंट हमारा क्या है कि ElectricField लाइन कभी भी एक दूसरे को काटती नहीं है। अगर सपोज करिए काट दिया तब क्या होगा भाई? अगर मान लीजिए कट गया तो जहाँ पे कट करेगा ना वहाँ पे दो डायरेक्शन, जैसे आप मान लीजिए कि ऐसे एक ElectricField लाइन है और ऐसे एक है और एक दूसरे को किसी पॉइंट पी पे कट कर रही है, तो आप देख रहे हैं इस पे आप एक टेंजेंट खींचेंगे, इधर तो एक डायरेक्शन यहाँ पे बता रही है, इधर आपने टेंजेंट खींचा तो इधर एक डायरेक्शन बता रही है। तो आप मुझे ये बताओ क्या एक ElectricField लाइन की दो दिशा हो सकती है? नेवर, कभी नहीं हो सकती। तो हम एक चीज यहाँ पे क्या जानेंगे कि ElectricField लाइन कभी भी एक दूसरे को कट नहीं करती है। तीसरे पॉइंट क्लियर हो गई, तो हम आगे बढ़ें। देखिए अगला जो हमारा पॉइंट है वो मेरा ए है, वो कहता है कि जो ElectricField लाइन है वो कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती। जैसे इस टाइप में ऐसी लूप नहीं बनेगी, ElectricField लाइन कभी भी क्लोज लूप नहीं बनाती। तो हमारा जो चौथा पॉइंट था, चौथा पॉइंट क्या है कि ElectricField लाइन कभी भी क्लोज लूप, बंद लूप नहीं बनाती हैं। क्लियर हो गया। अब देखिए, अब हमने देखा कि मैग्नीट्यूड के बारे में हमने तो देख लिया, पांचों पॉइंट क्या कहता है। सपोज करिए कि आपका ये ElectricField लाइन है, ये आपकी नेगेटिव चार्ज होगी, ये नेगेटिव है आपका, ये आपका पॉजिटिव है, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे गया, पॉजिटिव से निकला नेगेटिव पे गया। अब आप देख रहे हैं यहाँ पे, अगर आपको इसकी डायरेक्शन पता करनी है, दिशा पता करना, तो कहते हैं कि आपको जैसे मान लीजिए पी पॉइंट पे डायरेक्शन पता करना है, यहाँ पे आपने पॉइंट पी लिया और आपसे पूछा गया कि पी पर जो समतुल्य या तुल्य जो ElectricField इंटेंसिटी है उसकी वैल्यू कितनी होगी, तो एक मतलब है आप इस पे एक स्पर्शी खींच दीजिए, स्पर्श रेखा जिसको कहते हैं टेंजेंट। आप अगर इस पे एक टेंजेंट खींचते हैं, स्पर्श रेखा, तो ये जो टेंजेंट होती है किस चीज को बताएगा? टेंजेंट जो होती है वो डायरेक्शन of ElectricField को बताती है। क्लियर हुई बात? इतनी बात समझ में आ गई, कोई प्रॉब्लम नहीं यहाँ पे। चलिए, तो मैं अभी आपको इसकी प्रॉपर वे पे आपको नोट्स प्रोवाइड कर दूँगा। और आपने जो जितने भी पॉइंट्स आपने देखे, जैसे कि बेसिकली पहला पॉइंट हमने क्या देखा था कि जो पॉजिटिव चार्ज होती है वहाँ से ElectricField लाइन क्या होती है, आपस में एक दूसरे से ऐसे निकलती हैं। ElectricField लाइंस कहाँ से निकलती हैं? पॉजिटिव चार्जेस से। कहाँ पे आप पे मिलती हैं? तो आप देख रहे हैं आकर के मिल रही हैं आपके नेगेटिव चार्जेस पे। तो इस चीज़ को प्रॉपर वे पे हमने देखा कि देखिए यहाँ से पॉजिटिव से ElectricField लाइन ऐसे निकल रही हैं, इधर से निकल रही हैं और जाके मिलती कहाँ पे है? नेगेटिव चार्जेस पे। तो नेगेटिव चार्जेस पे आकर के मिल रही हैं। सॉरी, यहाँ पे डायरेक्शन यहाँ पे मिसवर्ड हो गया, तो यहाँ पे आकर मिलती हैं। तो आपने अगला पॉइंट देखा कि हमेशा पैरेलल रहती हैं, एक दूसरे को कभी कट नहीं करती। अगर मान लीजिए कट भी कर देती हैं तब क्या होगा, कट कर दी तो इन पे जिस पॉइंट पर कट करेंगे उस पर दो डायरेक्शन हो जाएगा, जो कि कतई संभव नहीं है। अगला पॉइंट आपने देखा, अगला देखा आपने कि magnetic field line, sorry ElectricField line जो होती है आपकी, वो क्लोज लूप कभी नहीं बनाती। और अगला पॉइंट आपने देखा कि ElectricField लाइन की डायरेक्शन अगर मुझे फाइंड आउट करनी है तो हम क्या करते हैं, सिंपली जिस पॉइंट पे मुझे फाइंड आउट करना है उस पर एक टेंजेंट खींचते हैं और टेंजेंट ही क्या बताता है, direction of ElectricField। Okay, आज के लिए इतना ही है और अगले सेशन में हम लोग ट्राई करेंगे कुछ न्यूमेरिकल पार्ट भी देखें और आप लोग भी पढ़ाई करते रहिए। देखिए लॉकडाउन की कंडीशन तो आप लोग देख ही रहे हैं, तो बेहद ज़रूरी है कि आप अपनी पढ़ाई को कैरी ऑन करिए। और इस चैनल पे आपको तो सारी फैसिलिटीज़ प्रोवाइड की जा रही हैं, यहाँ तक आपको पीसीएम बायो भी आपको प्रॉपर वे पे मिल रहा है। तो I hope आप लोग पढ़ाई कर रहे होंगे और ज़रूरी भी है पढ़ाई करना, क्योंकि देखिए विपरीत परिस्थितियाँ तो आती जाती रहती हैं, तो ऐसा तो है नहीं कि अपनी पढ़ाई को वीक किया जाए। तो आप लोग भी प्रॉपर वे पे करते रहिए। धन्यवाद।